सबी दर्शकों को रेनु शुकला का नमस्कार प्रकृति कहिए या कुद्रप हम सब इसी से बने हैं और इसी में तरह तरह की सबजियां होती हैं तो आज में बाजार गई और हरा चना ले आई तो चलिए बनाते हैं हरे चने की मसालेदा करी हरा चना करी बनाने के लिए इन चीजों का इस्तेवाल करेंगे आधा किलो हरा चना लिया है हमने 200 ग्राम हरा चना हम बाज में इसमें पीस लेंगे और 200 ग्राम को सबजी में डालेंगे दो बड़े प्याज, एक टमाटर, आट-दस दाने लेसुन और एक टुकला अधरा के जिसका हम मसाला बना लेंगे तीन आलू हमने काटकर रखी हैं ये थोड़ी सी हरी धनिया एक चमज धनिया पाउडर एक छोटा चमज हल्दी पाउडर एक चमज लाल बर्च पाउडर एक चमज गरम मसाला पाउडर और नमक स्वादनसर सबसे पहले हम टमाटर, प्याज, लैसुन और अधरक को पीस लेंगे तो ये देखिए हमारा मसाला पिस गया अब हम फिर से इस मिक्सर की मदद लेंगे और धाई सो ग्राम हरे चने को इसमें पीस लेंगे लीजिए पिस गया हमारा धाई सो ग्राम हरा चना इसे हमने बहुत महीन नहीं किया है दर दरा रखा तब तो आएगा करी का मजा अब बारी आती है आलूओं को फ्राई करने की कड़ाई में हमने रिफाइन डाल लिया है और अब हम आलू फ्राई करेंगे हमको आलू तो तिंग रोने तर प्राई करना है तो लीजे साब हो गए हमारे ये पिंग कालू फ्राई हो गए अब हम निकाल लेते हैं इंको अब बिन वसाला को हमने पीसा था वह इसी तेल में हम फ्राई करेंगे अब अब घो जाए है वह जो जाए है अब को अब न को लेकी था है अब करेंगे मसाला हमको तक तक भूना है जब तक की मसाले से तेल अलग नहीं होगा है मसाला हमारा करीज तरीज भूचुका है तेल अलग हो गया मसाले से यह ड़्टो गया है नहीं हें, तो मसाले नहीं तक की जब दया कि अलग से थे तो य windy ज़दिने ज़दा हमें लेकाई, लाइossen रवर प Princip can रड़ी में भूबदा यह भूज करता है सबी सुखे मसाले हमारे इस मसाले में अच्छी तरीके से मिक्स होगा है अब हम इसी में इतिसा हुआ हरा चना बिला देते हैं और इसको 2-3 मिनिट के लिए हम फ्राइ कर लेंगे अच्छी तरीके से हमारा पिसा हुआ हरा चना मसाले के साथ अच्छी तरीके से घुन गया है अब हम इसमें यह साबुत हरा चना मिक्स कर लेते हैं और यह आलमी इसमें जाल देते हैं अच्छी तरीके से मिला लेंगे और इसको वापस 2-3 मिनिट के लिए और बुलना है अब हम इसमें पानी मिक्स करेंगे पानी आप अपने हिसाब से थोड़ा ज़्यादा एकम कर सकते हैं चुकि करी बन रही है इसलिए बहुत ज़्यादा पानी उनको नहीं डाल लागा यह हमने तीन सामल पानी लिया था वह हमने इसमें डाल दिया है अब इसको ढखकर हम 5-7 मिन रखते लिए पका लेंगे तो लीजिए हो गई तयार हमारी हरेचनी की करी अब हम इसको एक सर्विंग बोल में निकाल लेते हैं तो यह रई हरेचनी की मसालेदा करी अब इसमें हरी धनिया और गरम मसाला मिक्स कर देंगे जिससे इसका स्वाथ भी बढ़ जाए और खाने वाले को खुबसूरत भी लगे गरम मसाला और यह हरी धनिया अब जितनी चाहें उतनी डाल सकते हैं इसका टेस्ट बहुत अच्छा होता है देखिए कितनी खुशूरत दिख रही हरे चने की मसालेदार करी मूँ में पानी आ रहा है तो यह रही हमारी आज की डिश हरे चने की मसालेदार करी इसी तरीके की मौथ वोटरिन डिशेज के लिए रेनू के वेंजन देखते रहे फिर मुलाकात होगी एक नए एपिसोड में तब तक के लिए रेनू शुकला का नमस्कार कर दो सब्सक्राइब